नमश्कार दोस्तों मेरे टरिस गार्डनिंग चैनल पे आपका स्वाकत है यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ये मेरा बैंगन का पोधा है और ये 20 लीटर की पेंट की बाल्टी में लगा हुआ है और आप देख पारे होंगे इसमे काफी सारे बैंगन लगे हैं और ये काफी सारे पहले भी बैंगन मेरे को दे चुका है अब इसकी बैंगन की हर्वेस्टिंग कर लेते हैं ये मैंने सारे बैंगन उतार लिये हैं जितने भी लगे थे इस प्लांट में अब ये प्लांट हमारा और जल्दी से बैंगन दे उस जिन शाकाओं पर बैंगल लगे हुए थे मैंने उनकी कटिंग कर दिये अब हम इसकी मिट्टी में थोड़ी सी गुड़ाई कर देते हैं ये इसमें हलकी हलकी सी गुड़ाई कर देते हैं मिट्टी में हलकी सी गुड़ाई उपर उपर से करने के बाद में हमने ये मिट्टी का मिक्चर तयार करके रखा है ये गोबर की खाद है ये मेरा किचन का मपोच है ये नीम खली है और ये थोड़ी सी राख है इस मिक्चर को डाल के हम मिट्टी में थोड़ा सा पानी टाल दे फल दे निकली तैयार हो जाएगा ये इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको ये इसमें ऐसे डाल के वाप इसमेटी ऐसे कर देते हैं खाट का मिक्स्टर डालने के बाद अब हम इसमें पानी डाल देते हैं अब आपका पौधा वापिस से जल्दी से ठेर सारे फल देने के लिए आपको तयार हो जाएगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर, कमेंट जरूर करें थैंक्स फ़र वाचिंग